हम life में जो भी करते हैं उसके consequences हैं सही या गलत पर फिर भी हमारे पास हक है हम choose कर सकते हैं कि हमें क्या करना है Hello friends आज के हमारी movie Disobedience ये इसी concept पर based है अपने father की date के बाद हमारी main character घर पर आती है उसके बाद एक affair की वज़े से सब कुछ गड़वर होने start होती है movie start करने से पहले में आप सबसे request करना जातो अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा इसी चानल को बहुत support मिलता है बिना किसी दरीके इस explanation को start करते है यह जो हमारी story है यह जू लोग की है इनकी प्रेयर जल रही त्ठी पत्व करते हैं उनके साथ बुरा होता है जो उच्छा करते उनके साथ अच्छा पर हमारे पास एक equipment है जो हे हम जूस कर सकते कि हमें क्या करना है वर करते करते को हटव हटव अगयं एहां कर एड रहाड नेंक शेल यहुइं हमसे इंट्रटीस होती है यह एक बहुत ही जादा डिस्टब हो चुकी थी चलते चलते बार तक गई और पुरा समय रो रहे थी बार में एक रैंडम स्टेंजर के साथ इंटिमेंट हो जाती है पागलों की तरह यहाँ वहाँ सीटी में घूमती है इसके बाद उसने एक फ्लाइट लिए और वह अपने टाउन आगे रैव का फ्यूनरल चल रहा था वहाँ वर वह भोशती है यहाँ पास जो दरवाजा खोलता है उसका नामें डेविड डेविड रोनित का बजपन का फ्रेंड था और उससे देखकर बहुत ही जादा सप्राइस्ट है हमें पता चलता है कि राव यह रोनित के डैड थे इसलिए वह इतनी डिस्टरब थी रैव की डेथ निमोनिया की वज़े से हुई थी यहाँ फ्यूनरल पर आने के बाद सब लोग स्टेंजर है और डेविड भी उसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि रोनित घर से भाग गई थी उसने अपनी फैमिली से कोई भी कॉन से नाराज हो वो कहता है कि तुम अचानक से चली गई थी यानि कि अफकोस वो नाराज है एक टाइम पर यह बेस्ट हुआ करते थे रोनित ने उससे पूछा क्या तुमने शादी किये डेविड मैरीड है पर रोनित गेस नहीं कर सकते कि डेविड ने किसके साथ शादी की हो कि शादी हो चुकी है एसटी के यहां से जाने के बाद रोनित डेविड से पूछती है तुमने उससे शादी किये डेविड गहता है तुम चली गई थी हम दोन ही बचे हुए थे रोनित नाराज है क्योंकि उसके फादर बिमार थे पर फेविड डेविड ने उसे कुछ भी पता है नहीं था इस फ्यूनरल के बाद इनका एक इवेंट है जिसका नाम है हिस्पेड ये सही से हो जाना चाहिए इसलिए डेविड रोनित से कहता है तुम यहां तमा शाविगर खड़ा मत करना सब कुछ सही से होना चाहिए रात में इस्टी रोनित को रूम वेगरा देत रोनित इस्टी से पुछती है कि तुम्हें कह लगता है मुझे यहां रहना चाहिए इस्टेर ने कहा कि यह तुम्हारी चॉइस है और वो यहां से चली गए जब उसे डेविड मिलने के लिए आया हुआ था तो रोनित न्यूस पेपर देख रही थी इस न्यूस पेपर में र राव के जो followers थे हैं वो मुझे से जादा उनसे प्यार करते थे उसी यह भी नहीं पता कि उसने खुट ने कभी अपने फादर से प्यार किया वो स्टी और डेविड से बोशती है क्या तुम दोनों हैपी हो यह कहते हैं कि हम दोनों खुश है रोनित की आने के वज़े से सिक्योर हो कही थे रात में डेविड को बेड़ वरो किस कर लेती है अगले दिन रोनित जब क्रेव पर गए तो वहां औरेड़ी राव के followers थे नेक सिंसर में पता चलता है कि स्टी एक टीचर है डेविड भी राव की तरह एक राइबाय बनने वाला है उसके कलिक उसे डेविड फ्राइड़ी को ही इंटीमेट होते हैं एक राथ रोनित की फैमिली, स्टी और डेविड ये सब डिनर करते हैं डिनर पर रोनित की आंड़ बात करती है कि उसकी बेटी को कितने बेटे हैं वो रोनित से कहते है कि तुम्हें भी शादी कर लेनी चाहिए रोनित को इन सब चीजों में focus नहीं है, यही reason था, वो घर से बाहर चली गई थी, अगर वो इस community में रहती, तो जबर्दस्ती उसके शादी करवा देते, वो नहीं चाहती थे, यहाँ इसी dinner पर हमें ये भी पता चलता है, कि डेविड एक अनात था, राव ने उसे घर लाया था, और पीछे पीछे डेविड आता है, राव का घर है, जो राव अब सेल कर सकती है, तो इसे के बारे में बात करने के लिए, वो अपने अंकल के पास आई, उसके अंकल राव की विल उसे दिखाते है, इसे राव को पता चला, उसके फादर ने घर उसे नहीं दिया, तो community को दे द उसके अंकल ने कहा, तुम्हें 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 पता भी नहीं था, अंकल कहते हैं, तुम्हें पता कैसे होता, तुम तो भाग गई थे, तुम्हारी लिए यह सब बहुत डिफिकल्ट होगा, तुम्हें गिलास तक तुम्ह वारे फादर ने तुम्हें माफ नहीं किया इसके बाद में एक सिन में हम देखते हैं कि स्टी शॉपिंग कर रही थे यहां उसे पता चला कि थोड़े टाइम पहले यहां रोनीत थी वो उसे ढूंदे ढूंदे उसके पीछे आ जाती है उसने उसे ढूंडा और इसके बाद स् रोनीत की financial situation बहुत ही खराब है वहती है अफकोस चाहिए था financial freedom किसको नहीं जाई होता इस घर में इन्हें अपने बच्पन की याद्या आई राव हमेशा अपने रूम में study करते थे रोनीत की रूम में दोनों खेला करती थे रोनीत ने स्टी से बूचा क्या तुम्हें रोनीत घर छोड़ने के साथ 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 स्टी को भी छोड़ कर गई थी तो रोनीत एस्टी को रोगने की कोशिश करती है पर वो अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाती है एस्टी ने कहा तुम्हारे फादर की news देने के लिए मैंने ही तुम्हें कॉल किया था इसके बाद घर के भार आये वोक ले रहे थे अपने मैरेश को एक्स्प्लेइन करने के लिए एस्टी कहती है कि राव हमेशा कहा करते थे जल से जल शादी कर लेनी चाहिए हमारे पास एक साथी होता है जो हमें सपोर्ट करता है बुड़ावे में सहारा देने के लिए बच्चे होते है तुम्हारे जाने की बाद मैं बहुत ही डिस्टरब थी इसी वज़े से राव ने मुझे सज्जेस्ट किया मुझे डेविड से शादी कर लेनी चाहिए उससे शादी करना भी इतना बुरा नहीं था रोनित को इस वर बिलिवने होता वो कहती है क्या तुम दोनों फ्राइड किसे मैरे जी करना है तो इसका पॉइंट क्या है ऐसे बाते करते करते एक प्लेग्राउंड तक आया इन्हें याद आया इनके फर्स्ट किस यह इसी पेड़ के नीचे थी रेनी स्कोर्ट के बास आकर किस कर रहे थे दभी वहां की लाइट्स ओन हो गई कुछ लोगों ने इ से गले लगा लेता है अगली दिन जब एस्टी टीच कर रहे थे तो उसके प्रिंसिपल ने उसे बुला लिया एक्च्वल में जिन लोगों ने रोनित और एस्टी को एक साथ दिखा था उन्होंने बात प्रिंसिपल को कही है यह सब चीज़े रिलिजन में फॉर्बीडन है तो उन्हें बहुत डाटा जाता है स्कूल खतम होने के बाद एस्टी जब बहार आए तो वहां रोनित खड़ी थी एस्टी जल्दी से उसे एक काम जगा पर लेकर जाती है वो कहती है कि मैं एक रिलिजिस लाइफ जी रही हूँ तुमारे साथ यह सब जीसे में नहीं कर सकत रोनित ने कहा कि कही और जगा जाकर बात करते हैं यह दोनों फिर होटेल में आए एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए इस्टी रोनित से कहती है कि मैं हमेशा तुमारे बारे में सोचा करती थी तुम कैसी होगी क्या करी होगी यह वंडर करती थी रोनित एक थौट में ग देविड से करना चाता था वो इन सब के सक्त खिलाफ था तो इसी वज़े से रोनित को घर छोड़ना पड़ा था एस्टी जब घर पर आई तो डेविड उसके साथ इंटिमेट होना चाता था इस बात से वो बहुत ही डिस्टब थी उसने बातरूम में जाकर उल्टी कर दी अब उसे पता जला कि वो ब्रेइंट है अगले दिन ब्रेकफास पर एस्टी डेविड से गहती है कि मैंने रोनित को किस किया देविड उसके पास आया ओंगहता है कि क्या तुम्हें समझ में नहीं आरा रोनित हमेशा यही करती है क्या उसने तुम से कहा कि तुम भी उसके साथ नुग जा सकती हो हम हमेशा एक दुसरे से हॉनेस रहे हैً हम खूश है इस तरह से हमारी लाइफ को बरबात मत करो ST कहती है मैंने रोनित को बुलाया है वो वापस आये यही मैं हमेशा से चाहती थी मैं जो हूँ वो हूँ इसे मैं बदल नहीं सकती ये सब बात सुनकर डेविड यहां से चला गया रात में रोनित, ST और डेविड इनमें बहुती वीर सा डिनर होता है इसमें रोनित कहती है कल रात की फ्लाइट से में चली जाओंगे डेविड का मानना सही हुआ जब भी चीज़े हार्ट हो जाती है तो रोनित वहाँ से भाग जाती है वो ST से पुछता है क्या अब तुम क्या करोगी ST गाय दिख मुझे पता नहीं है इस बात की वज़े से ST रोनित पर बहुत ही गुस्सा थे अगले दिन रोनित जाने के लिए जब एरिपोर्ट पर आई तो उसे डेविड का कॉल आया वो कहता है कि ST गाय वो चुकी है वो कहीं भी मिलने रही वो रोनित को भी ST के लिए डर लग रहा था तो इसलिए उससे ढूणने के लिए वो डेविड के साथ यहावा घुमती है बहुत टाइम तक ढूणने के बाद जब यह दोनों घर पर आये तो वो अपना माइंड करने के लिए उसने कुछ टाइम ओफ लिया था डेविड रोनित पर गुसा था तो कहता है कि शायद उसने तुमें कभी कॉंटेक ही नहीं किया होता रोनित कहती है कि मेरे फादर की डेथ हुई थी क्या तुम मुझे बताने भी नहीं वाले थे डेविड ने कहा कि मेरे वाइफ को मैं प्रोटेक करने की कोशिश कर रहा था ये सब बात सुनकर स्टी डेविड से कहती है कि मुझे मेरा फ्रीडम चाहिए डेविड उससे सौरी कहता है पर हो खहती है कि मैं pregnant हूँ मेरे पास बच्पन से कोई भी choice नहीं थी जो भी religion में था वो मुझे मानना पड़ा था इस बंदिश में मैं मेरे child को नहीं लाना चाहती है उसे इस religion को choose करने का option होना चाहिए डिविड को acceptable नहीं था तो यहां से वो चला गया आज रात ही सब लोगों का hispid का event था इसमें रोनित और STP आते है इस speech में डिविड कहता है रोनित के father राव की जब death हुई थे तो उनके final words में of freedom के बारे में बात कर रहे थे उन्होंने कहा था कि हम choose करने के लिए free है हम सब लोग free है इसी वज़े से में choose करता हूँ कि में रायवाय नहीं बनने वाला उसने इस honor को ठुकरा दिया ये जो यहाँ वो बात कर रहा था इसे उसने accept कर लिया है STP choose कर सकती है ये जब हो जाने के बात ये सब बहार आए तो STP ने रोनित को हक किया रोनित भी ये देख रही थे तो इन्होंने उसे भी invite कर लिया ये तीनो as a friend एक दूसरे को judge ना किये हुए एक दूसरे को सहारा देते है अगले दिन सुबा रोनित यहाँ से चा रही थे हम देख सकते हैं कि ST और David अलग-अलग सो रहे है रोनित कार में बेटके और ST उसके पीछे-पीछे भागते हुए आई एक दूसरे को kiss करते है रोनित ST से कहती है कि तुम्हें एक बहुत ही अच्छी मदर बनोगी ST ने decide क्या है कि और रोनित के साथ नहीं आएगी जैसी कि हमें पता है यह रोनित इतने dependable नहीं है ST के भी एक life है छोटे बच्चों को पढ़ाना उसकी job उसे अच्छी लगती है रोनित के लिए अपनी life इस तरह से छोड़ नहीं सकती है वो सिर्फ अब अपने होने वाले baby को एक choice देना चाहती है वो नहीं चाहती है उसका baby किसी भी religion में confine रहे इसी तरीके से freedom के बारे में बताते हुए यह movie end हो जाती है अगर आपको एवीडियो अचलागा तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आथ रहता हूँ तो please इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दावर मत भूलेगा अब फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखे